हाँ जी, तो थ्री क्वेश्चंस हमने देख लिए थे। पहला देखा था कि ऐसा कौन सा मिरर है जो हमेशा सेम साइज़ की इमेज बनाता है, वो कौन सा मिरर था? Plane mirror. दूसरा हमने देखा ऐसा कौन सा मिरर है जो ऑलवेज स्मॉल इमेज बनाता है, वो कौन सा इमेज, वो कौन सा मिरर था? Convex mirror. थर्ड हमने पढ़ा ऐसा कौन सा मिरर है जो कहाँ यूज होता है? व्हीकल्स में, साइड मिरर्स में, वो कौन सा था? कन्वेक्स मिरर, क्योंकि वो हमेशा स्मॉल इमेज बनाता है और मिरर के अंदर ही इमेज बनाता है, मतलब वर्चुअल इमेज बनाता है, इसलिए कन्वेक्स मिरर वहां पे यूज करते थे। अब हमको पढ़ना है फोर्थ क्वेश्चन, ये क्या है? Tell the name of mirror which is used in shaving mirror. ऐसा कौन सा मिरर है जो शेविंग मिरर में यूज होता है? देखो हमें पता है प्लेन मिरर क्या करता है, सेम साइज की इमेज बनाता है। कन्वेक्स मिरर क्या करता है, हमेशा स्मॉल साइज की इमेज बनाता है। ठीक है, प्लेन मिरर हमेशा सेम साइज की इमेज बनाता है, कन्वेक्स मिरर हमेशा स्मॉल साइज की इमेज बनाता है। और जो कनकेव मिरर है वो क्या करता है, वो स्मॉल इमेज भी बना सकता है, वो सेम साइज की इमेज भी बना सकता है और वो बड़ी इमेज भी बना सकता है। देखो हमेशा ध्यान रखना, जब ऑब्जेक्ट बहुत दूर पड़ा हो तब तो वो क्या करता है, हमेशा तब वो क्या करता है, स्मॉल इमेज बनाता है, कनकेव मिरर। और जब ऑब्जेक्ट बहुत पास पड़ा हो तो वो क्या करता है, लार्ज इमेज बनाता है। तो हम क्या करेंगे, हमें शेविंग मिरर बनाना है। शेविंग जब शेव करते तो हम क्या चाहते हैं, हमें हमारा फेस बड़ा दिखे ताकि हम इजीली शेव कर पाए। तो हमें क्या करनी है, बड़ी इमेज बनानी है। तो बड़ी इमेज कौन सा मिरर बना सकता है, सिर्फ एक ही मिरर है, कनकेव मिरर। तो हम कौन सा मिरर यूज करेंगे शेविंग मिरर में? शेविंग मिरर में हम बड़ी फोकल लेंथ वाला, बड़ी फोकल लेंथ वाला क्या करेंगे, कनकेव मिरर यूज करेंगे। ठीक है, तो concave mirror of large focal length is used for shaving mirror. तो यूज आ गया कनकेव मिरर के क्या यूज हैं, तो पहला तो यही हो गया, शेविंग मिरर के फॉर्म में कर सकते हैं। क्यों? क्योंकि जब ऑब्जेक्ट बहुत पास पड़ा होता है, जब ऑब्जेक्ट बहुत पास पड़ा होता है तो कनकेव मिरर लार्ज इमेज बनाता है। ठीक है, बाकी कोई मिरर तो है ही नहीं लार्ज इमेज बनाने वाला, सिर्फ कनकेव मिरर ही है। तो कनकेव मिरर हम शेविंग मिरर में यूज करेंगे। ठीक है, because when object is in between pole and focus, चाहे तो ये बोल दो कि जब ऑब्जेक्ट पोल एंड फोकस के बीच में पड़ा हो, या ये बोल दो कि जब ऑब्जेक्ट क्या हो, कनकेव मिरर के बहुत पास पड़ा हो, very near to concave mirror, then it forms large image. तो ये बड़ी इमेज बनाता है, बड़ी इमेज ही तो हमको देखनी होती है शेविंग मिरर में। ठीक है, तो शेविंग मिरर में कनकेव मिरर यूज करते हैं। इसके अलावा कनकेव मिरर का और यूज कहाँ पे होता है, जो हेडलाइट्स होती हैं उसमें यूज कर सकते हैं अपने हेडलाइट्स। तो दो यूज पूछे तो ये बोल सकते हो, पहला शेविंग मिरर, दूसरा हेडलाइट्स में।
और इसका रे डायग्राम भी आप बना सकते हो। जैसे देखो ये अपना कनकेव मिरर है, ये इसकी पोल है, ये इसकी फोकस है। अब ऑब्जेक्ट को दूर तो रखना नहीं है, क्योंकि अगर ऑब्जेक्ट को दूर रखेंगे तो ये भी स्मॉल इमेज बनाएगा, हमें तो लार्ज इमेज चाहिए। और हमें पता ही है जब हम शेव करते हैं तो हम बिल्कुल फेस के पास मिरर कर लेते हैं। तो इसका मतलब हमारा जो ऑब्जेक्ट है ये मैंने बिल्कुल पास रख रखा है इस मिरर के। तो उस कंडीशन में क्या होगा, उस कंडीशन में क्या होगा, इससे दो रेज हमने ली, पहली रे ये चली मिरर के ऊपर गिरी, मिरर के ऊपर गिरने के बाद फोकस से पास होगी, दूसरी रे पोल के ऊपर गिरी और इधर चलेगी। अब ये दोनों रेज आपस में कट तो नहीं कर रही हैं, लेकिन अगर इनको मैं डैश डैश करके दोनों को पीछे एक्सटेंड करूं तो यहाँ पे ये मिलती लग रही हैं। तो इससे हमें साफ पता लग रहा है कि ये छोटा सा जो ऑब्जेक्ट था इसकी देखो कितनी बड़ी इमेज बन गई। तो इसका मतलब जब कनकेव मिरर के बहुत पास ऑब्जेक्ट पड़ा होता है तो क्या होता है, उसकी बड़ी इमेज बनती है। और देखो इस ऑब्जेक्ट की इमेज इस तरफ बन रही है, बिहाइंड the mirror बन रही है। जब बिहाइंड the mirror बन रही हो तो वो इमेज मिरर के अंदर ही बन रही होती है। या ऐसे देख सकते हो, ऐसे देख सकते हो, जो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन भी है कि अगर लाइट रेज एक्चुअल में मीट ना करे, देखो ये लाइट रे इधर चलेगी, ये वाली लाइट रे इधर चलेगी, ये दोनों लाइट रे आपस में कट कर ही नहीं रही है, इनको तो हमने धक्के से ऐसे डॉट डॉट करके कट करवाया है।